गाइस, indo- pacific क्षेत्र की बात करें तो आप जानते ही हैं indo- pacific के बारे में, राइट, कि ये एरिया कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो international relationship point of view से आपको बस तीन चार पॉइंट्स ध्यान में रखने हैं। एक तो indo- pacific क्षेत्र जो है वो, अ, ट्रेड पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। इस क्षेत्र में दुनिया की सबसे पॉपुलस कंट्रीज हम लोग को देखने को मिलती हैं और इसी क्षेत्र में आप कह सकते हैं पूरी दुनिया भर की सबसे ज्यादा आबादी जो है वो निवास करती है indo- pacific क्षेत्र में, राइट। इसके अलावा आप ये कह सकते हैं कि, अ, इस क्षेत्र को सिक्योरिटी की बहुत ज्यादा आवश्यकता है, अ, स्टेबिलिटी यहाँ पर बनाने की काफी ज्यादा आवश्यकता है, राइट, क्योंकि अगर इस क्षेत्र में अनस्टेबिलिटी जो है वो होती है तो पूरे दुनिया भर का ट्रेड जो है वो हैम्पर होगा, राइट। तो these are few points जिसको आपको बस नोट डाउन करना है इस टॉपिक के अंदर। बाकी यूनाइटेड स्टेट्स, अ, के जो सेक्रेटरी हैं उनका कहना है कि यूनाइटेड स्टेट्स अब अपनी मिलिट्री और इकोनॉमिक रिलेशनशिप इस क्षेत्र में जो मौजूद जो कंट्रीज हैं उनके साथ स्ट्रेंथन करेगा, एशिया की कंट्रीज के साथ स्ट्रेंथन करेगा, जिसके तहत चाइना का जो यहाँ पर इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है इस क्षेत्र में उसको ये यूनाइटेड स्टेट्स काउंटर करेगा। तो आइडिया जो indo- pacific का है ये एक स्ट्रेटेजिक स्पेस के तौर पर अब बन चुका है। चाइना क्योंकि इंडियन ओशन क्षेत्र पे अपने इन्फ्लुएंस को लगातार क्रिएट करता जा रहा है, बढ़ाता जा रहा है, तो चाइना को काउंटर करने के लिए एक स्ट्रेटेजिक एरिया जो है वो बन गया है, राइट, indo- pacific क्षेत्र। और यूनाइटेड स्टेट्स के साथ जो हमारे रिलेशनशिप इतने अच्छे हैं, राइट, तो उसके कारण हम लोग को देखने को मिलेगा कि इंडिया का जो स्ट्रेटेजिक पोस्चर है वो भी इंक्रीज हो जाएगा, बढ़ जाएगा यूनाइटेड स्टेट्स के अलायंस होते हुए। और क्योंकि कलेक्टिवली ये काउंटर कर रहे हैं चाइना को, इसमें आप क्वाड का एंगल भी डाल सकते हो, क्वाड, क्वाड कंट्रीज जिसमें इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और, और हम लोग को यूएसए जो है वो देखने को मिलती है, राइट। तो ये फोर कंट्रीज है, राइट, क्वाड कंट्रीज। तो ये मिलकर जो है वो indo- pacific क्षेत्र में स्टेबिलिटी मेंटेन करने का आ, काम करती हैं। इनका ऑब्जेक्टिव है कि इस क्षेत्र में सिक्योरिटी बरकरार रहे, स्टेबिलिटी रहे, राइट। तो ये चीजें हैं। और चाइना ना ही सिर्फ ट्रेड और मिलिट्री पावर को अपनी एनहांस कर रहा है इस क्षेत्र में, बल्कि दूसरी कंट्रीज को भी इन्फ्लुएंस कर रहा है, right. Belt and road initiative वाले टॉपिक में आपको मैंने इस चीज के बारे में समझाया भी था काफी डिटेल में, एक एंगल भी हमने प्रीवियस, अ, जो टॉपिक्स थे उसमें डिस्कस किया था, अ, कि किस प्रकार से चाइना जो है वो इन्फ्लुएंस करता है, अ, और कर रहा है अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू दूसरी कंट्रीज को, उनको लोन पर जो है वो दबा रहा है, और एक बार जैसे ही वो लोन पर दबा देगा तो उनको इंटरनेशनल फोरम पे, अ, मतलब अपना सपोर्टर जो है वो बना लेगा, राइट। तो इस प्रकार की चीज हम लोग को देखने को मिल रही है चाइना की जो स्ट्रेटजीज है, राइट। और ये क्षेत्र जो है, अ, उसको मतलब वहां पर फ्रीडम ऑफ नेविगेशन, जो रूल बेस्ड ऑर्डर, एक स्टेबल ट्रेड एनवायरनमेंट बनाने, बनाए रखने की बहुत ज्यादा आवश्यकता है। फ्री सी और एयर लेन कनेक्टिविटी और इंटरनेशनल रूल्स और रेगुलेशन जो नॉर्म्स वगैरह जो होते हैं उनको बरकरार बनाए रखने की आवश्यकता है इस क्षेत्र में, peace, security, safety point of view से, राइट।
क्योंकि ये क्षेत्र जो है वो ट्रेड पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी अब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो हो ही गया है, राइट। तो ये कुछ चीजें हैं जिसके बारे में आपको indo- pacific, अ, के बारे में थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। बस बेसिक से दो चार पांच पॉइंट, उससे ज्यादा कुछ ये टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है as such, right. But international relationship में एक बहुत बड़ा रोल आज की डेट पे बन गया है indo- pacific का। तो बस चार पांच पॉइंट जो मैंने आपको बताया, that is more than enough एक अच्छा आंसर बनाने के।